जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, C I S F S I L D C exam success में आप लोग सभी को मोस्ट welcome. देखिए, ये है आज है आपका जो आपका दिनांक है, आपका चौदह तारीख है आज, ठीक है। और ये जो हमने क्या किया था, तेरह तारीख को एक स्पेशल कोर्स के लिए, स्पेशल क्लास के लिए एक कोर्स लॉन्च किया था, जिसमें स्पेशल क्लास के लिए आपको बताया गया था कि पचपन रुपया दे के आपने हमारे साथ स्पेशल क्लास में जुड़ सकते हैं। और हमारा जो हेल्पलाइन नंबर बताया गया था कि nine seven three five seven zero seven two six seven, ये नंबर में हमारा हेल्पलाइन था कि इस नंबर में संपर्क करके हमारे साथ जुड़ने के लिए बताया गया था। तो ये जो आपको बताया गया था कि एक जनवरी से क्लास शुरू होगा, मगर बहुत सारा कैंडिडेट मेरे को ख़ास तौर पे फ़ोन किया है और फ़ोन करके पूछा कि सर आपका क्लास का कोई डेमो दीजिए कि स्पेशल क्लास में क्या रहेगा। तो स्पेशल क्लास का एक डेमो का तौर पे ये क्लास है कि ये समझ लीजिए कि स्पेशल क्लास का ये क्या है, एक फर्स्ट क्लास है, क्योंकि आप में आपका इस क्लास में उन्हीं चीज़ को पढ़ाया जाएगा जो आपका एग्जाम में बिल्कुल खास ओरिएंटेड है। और जैसे हमारा स्पेशल क्लास के अलावा क्या है, 250 में क्या है, एक कोर्स चल रहा है कि फुल कोर्स है, उन्नीस बीस एल डी सी के लिए है, तो उसमें भी जोड़ सकता है, नहीं तो एक तारीख के इसका एक तारीख से बाद क्या होगा, इसका रेट बढ़ के 350 होने वाला है। तो आप देख सकते हैं हमारा ये नंबर में संपर्क करके जुड़ सकते हैं। चलिए अभी क्लास को शुरू करते हैं। देखिए क्लास में क्या है, ये क्लास शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल कोटेशन, देखिए क्या बोले है, कामयाबी मुझे ना मिले ये अलग बात है, पर मैं मेहनत ही ना करूं ये गलत बात है। तो दोस्तों देखिए, आप मेहनत करेंगे तभी आपको कामयाबी मिलेगा, और आप मेहनत नहीं करेंगे तो कामयाबी आपको कभी नहीं मिलेगा। और आप अभी सोचेंगे कि अरे मैंने तो इतना मेहनत किया फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो उस चीज़ मन से छोड़ दीजिए। आपका काम है मेहनत करना और हमारा काम है उस मेहनत को कैसे साकार करना है और आपको कैसे एग्जाम में कैसे दिशा दिखा के आपका एग्जाम में सिलेक्शन कराना कैसे है, वो मेरा जिम्मेदारी है। सिर्फ हमारे साथ जुड़े रहिए। तो चलिए अभी क्या है, क्लास को शुरू करता है। ये है हमारा स्पेशल क्लास जो है उसका डेमो क्लास है। देखिए तो आज क्या है, आपका जो क्लास लेके आया है, जो indian army का जितना भी ऑपरेशन होता है जो आपका एलडीसी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, जैसे आपका प्रीवियस क्वेश्चन में हर बार पूछता था, पूछते आए हैं कि जैसे आपका ब्लू स्टार संबंधित जो ऑपरेशन हुआ था उस ऑपरेशन के बारे में। तो इसमें हमने क्या किया, जितना भी आर्मी का जितना भी ऑपरेशन है पूरा ऑपरेशन को हमने कवर किया इसमें।
ठीक है, इसमें आपको क्या हो जाएगा पूरा ऑपरेशन आज आपने इस वीडियो को एक बार या दो बार देख लिए तो आपका क्या होगा, मुंह जबानी क्या हो जाएगा, पूरा ऑपरेशन आपको याद आ जाएगा। तो स्पेशल क्लास आप समझ सकते हैं कि आपके लिए कितना फायदेमंद है कि पचपन रुपया खर्चा करके आप हमारे साथ इस स्पेशल क्लास में जुड़ के कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले ऑपरेशन है पोलो। जो ऑपरेशन का प्लेस था हैदराबाद, सन था आपका 1948। तो indian army ने जो पोलो ऑपरेशन हुआ था इसमें क्या हुआ था, देखिए सन को देखिए 1948, अर्थात जब हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब क्या हुआ था, जब भारत का संविधान बन रहा था उस टाइम क्या किया था, बहुत सारा जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो, जो बहुत सारा राजा राजड़ाओं में जो आपका देश को तोड़ के रखा था, उस टाइम क्या किया था, सभी देश को एकत्रित करके सरदार वल्लभ भाई पटेल का मतलब एक दिशा निर्देश में सभी को एकत्रित कर दिया जा रहा था। तो उसी एकत्रित करने का समय क्या किया था, जो हैदराबाद का जो निजाम था इन्होंने क्या किया था, भारत में मिलने के लिए इनकार कर दिया था। इनकार करने का सबसे बड़ा कारण था, जब ब्रिटिश ने भारत छोड़ के गया था तो उन्होंने बता के गया था कि जो भी देश, देशीय रियासत है वो अपना अलग से रह के अलग देश बनाना चाहते हैं तो रह सकते हैं। मगर हमारा जो सरदार वल्लभ भाई पटेल था, इन्होंने बहुत दूरदर्शिता वाले व्यक्ति थे। इन्होंने क्या किए, पूरा भारत को एकत्रित कर दिया। तो एकत्रित करने के लिए जो हैदराबाद का जो आपका जो रियासत था, अर्थात हैदराबाद का जो निजाम था, इनको जबरदस्ती क्या किया गया था, सैन्य बल का ऊपर क्या किया गया था, इंडिया में अर्थात भारत के शामिल कर लिया गया था। तो इसी जो ऑपरेशन था, इसी ऑपरेशन का नाम क्या है, ऑपरेशन पोलो। आपको शायद मैं इस बात को समझा पाया। तो मोटा मोटी बात यह हुआ कि जब भारत अंग्रेज भारत छोड़ के जा रहे थे तो भारत में जो बहुत सारा छोटा छोटा रियासतों में बांटा था, ये सब रियासतों को प्यार में या बलपूर्वक जो भारत में अपनाने का जो प्रोसेस किया गया था, उस प्रोसेस में जो हैदराबाद का निजाम के लिए जो मिलिट्री द्वारा जो ऑपरेशन अपनाया गया था या ऑपरेशन करवाया गया था, उसी ऑपरेशन को क्या है, ऑपरेशन पोलो नाम है। तो देखिए, आपको आसान भाषा में बोले तो भारतीय सशस्त्र बलों ने हैदराबाद के निजाम के शासन को समाप्त कर दिया और दक्षिण भारत में हैदराबाद रियासत को भारतीय संघ में शामिल कर लिया। तो इसी कारण से क्या हुआ था, आपका ऑपरेशन पोलो हुआ था जो आपका indian army के द्वारा। ये कब हुआ था, 1948 को। अभी देखिए उसके बाद नेक्स्ट क्या है, ऑपरेशन विजय। ऑपरेशन विजय क्या हुआ था, गोवा, दमन और दीव, ये 1961 में हुआ था। इसमें क्या हुआ था, हमारा भारत स्वाधीन हुआ था 1947 को, मगर गोवा दमन और दीव स्वाधीन हुआ था 1961 को। हमारा पूरा भारत में शासन चलता था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, मगर गोवा दमन और दीव में चलता था आपका, ये चलता था पोर्तु पोर्तुगीज लोगों का, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, पूरा गोवा दमन दीव को अंग्रेज जब छोड़ के चल, चला गया था तब भी इन्होंने छोड़ के नहीं गया था, और इन्हीं लोगों को क्या किया था, छोड़ने के लिए विवश कर दिया था। जो हमारा तत्कालीन जो हमारा जो हमारा जो ये बोल सकते थे जो फोर्स का जो हेड था, अर्थात जैसे तत्कालीन जो आपका रक्षा मंत्री जो थे उन्होंने विवश कर दिया था। तो उसी ऑपरेशन को कहा जाता है ऑपरेशन विजय। तो देखिए, भारत की सेना द्वारा, भारत की सेना द्वारा ऑपरेशन जिसके कारण पुर्तगाली भारत को भारत में शामिल किया, अर्थात पुर्तगाली भारत अर्थात दमन द्वीप, और इसको क्या था, दमन, गोवा दमन और द्वीप, ये आपका पुर्तगाली भारत के नाम से जाना जाता था। इसको क्या किया था, पुर्तगाली के हाथ से छीन के हमारा क्या कर गया, कर लिया गया था, सैन्य का मतलब आर्मी के द्वारा ये भारत में शामिल कर लिया गया था। तो इसी ऑपरेशन का नाम क्या है, ऑपरेशन विजय। देखिए उसके बाद क्या है, ऑपरेशन ट्रिडेंट। ये ऑपरेशन ट्रिडेंट कब हुआ था, ये ऑपरेशन ट्रिडेंट हुआ था 1971 में। ये ऑपरेशन क्या है कि ये ऑपरेशन वर्ष 1971 में हुआ था। ये ऑपरेशन भारतीय नौसेना द्वारा शुरू किया गया था। पाकिस्तान के कराची बंदर पर ऑपरेशन की ऑपरेशन को अंजाम दिया गया इसमें, ठीक है। ये 97 में भारत पाक युद्ध के दौरान मतलब ये ऑपरेशन किया गया था। इस ऑपरेशन के दौरान जहाज रोधी मिसाइल का पहला प्रयोग हुआ। ऑपरेशन ट्रिडेंट के दौरान भारत के कोई नुकसान नहीं हुआ, इसलिए इस ऑपरेशन की जीत को 4 दिसंबर को नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। अर्थात 1971 में जब भारत के साथ पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, उस युद्ध में जो भारत का नौसेना ने जो आपका कराची बंदरगाह को बिल्कुल ध्वस्त कर दिया था, और इसमें क्या हुआ था, जो भारतीय नौसेना का क्या हुआ था, बिल्कुल नुकसान नहीं हुआ था। इसी चीज को क्या है देखते हुए 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना अपना दिवस जो नौ दिवस के रूप में मनाए जाते हैं, मनाते हैं, ठीक है। अभी देखिए उसके बाद क्या है, ऑपरेशन मेघना हेली। ये क्या है, वर्ष 1971 में ये हुआ था। ये बांग्लादेश को आजाद करने के लिए क्या है, एक हवाई अभियान था। इसमें इस ऑपरेशन में क्या किया था, बांग्लादेश को आजाद करने के लिए 9 दिसंबर को वायुसेना, जो भारतीय वायुसेना था, इन्होंने क्या किया था, हेलीकॉप्टर से जो आपका मुक्ति वाहिनी का जो सेना था उनको क्या किया था, बांग्लादेश में उतरवाया था। भारत को क्या, ये बांग्लादेश को पाकिस्तान का हाथ में, हाथ से मुक्त करने के लिए, ठीक है। देखिए ये सब कहानी आप पूरा डिटेल्स में सुनना चाहते हैं तो हम कभी इसका क्लास लेंगे, मगर क्या है ये स्पेशल क्लास है तो स्पेशल जैसा होना चाहिए, इसलिए आपको सिर्फ हम पढ़ाते हुए टाइम को बर्बाद ना करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। देखिए उसके बाद क्या है, ऑपरेशन ब्लू स्टार। ये आपका एलडीसी में मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंटिन्यू ये आपका तीन साल क्या है, ये घूम फिर के ये क्वेश्चन आपका आए हैं। ऑपरेशन ब्लू स्टार ये कब हुआ था, 1984 में एक से लेकर 8 जून तक का बीच, मतलब 8 जून के बीच में ये ऑपरेशन हुआ था। ये ऑपरेशन पंजाब के सरना मंदिर से जनरल सिंह भिंडरवाले और उनके अनुयायियों को हटाने के लिए किया गया था। और ये ऑपरेशन इंदिरा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था जब आतंकवादियों के साथ बातचीत व्यर्थ थी। अर्थात क्या था, ये 1984 में एक तारीख से लेकर 4 जून के बीच में हुआ था। ये ऑपरेशन अमृतसर जो आपका सरना मंदिर है उसमें उसका अंदर में जनरल सिंह भिंडवाला, भिंडरवाला और उनके अनुयायी इसमें घुस के बैठा हुआ था। इन लोग क्या था, इन लोग था आतंकवादी। इन्हीं लोगों को वहां से हटाने के लिए इंदिरा गांधी जो तत्कालीन हमारा जो प्राइम मिनिस्टर थे, अर्थात आपका प्रधानमंत्री थे तत्कालीन, इंदिरा गांधी ने ये जो ऑपरेशन करने के लिए आदेश दिया था। और आदेश तब दिया था जब आतंकवादी के साथ बातचीत करने में सरकार व्यर्थ हो गया था। तो ये था आपका ऑपरेशन ब्लू स्टार। देखिए ऑपरेशन मेघदूत क्या है। ऑपरेशन मेघदूत हुआ था 1984 में, ये 13 अप्रैल को ये ऑपरेशन हुआ था। इसमें क्या था, जो हमारा भारत का जो ऊपर वाला हिस्सा है, अर्थात हमारा भारत का जो ऊपर में क्या है, अर्थात हमारा जो उत्तर में हमारा जो जम्मू कश्मीर का ऊपर में जो सियाचिन है, सियाचिन क्या है, इस सियाचिन ग्लेशियर को पाकिस्तान ने अपने कब्जे में करने के लिए क्या किया था, अपना कब्जे करने के लिए प्रयास किया था। और इसी प्रयास से क्या है, भारतीय सेना ने जो इनको पाकिस्तान को, पाकिस्तान जो आपका आ, सेना को हटा के ये अपना कब्जा में कर लिया। इसी ऑपरेशन को बोलता है ऑपरेशन मेघदूत, क्योंकि ये जो आपका सियाचिन ग्लेशियर बहुत ऊपर में है, यहाँ पे बहुत ठंडा रहता है। तो यहाँ पे क्या है, आपका जो भारतीय सेना हर टाइम पहले नहीं रह पाते थे, अर्थात 1984 के दौरान ये क्या है उससे पहले नहीं रह पाते थे, और उसी का मौका क्या किया था पाकिस्तान ने उठाया था। तो चलिए ये था ऑपरेशन मेघदूत आपका, ठीक है।
उसके बाद देखिए ऑपरेशन पवन। ऑपरेशन पवन क्या है? ये 1987 में liberation Tigers of Tamil Eelam, अर्थात जिसको बोलता है एल टी टी ई से क्या है, ये जाफना पर नियंत्रण करने के लिए किया गया था। अर्थात आपका जो ऑपरेशन पवन था ये 1987 में किया गया था और एलटीटी का ऊपर क्या है, जाफना पर नियंत्रण करने के लिए ये किया गया था। इसमें इसके परिणाम स्वरूप एलटीटी का निरस्त्रीकरण हुआ, जो भारत श्रीलंका श्रीलंका समझ समझौते का एक हिस्सा था। तो ये आपका ऑपरेशन पवन भी आपको पता लग गया। ऑपरेशन पवन आपको पूछेगा किससे संबंधित है, तो ये श्रीलंका भारत का भारत का जो समझौता हुआ था उससे संबंधित था। इसमें क्या है, एलटीटीए जो आपका आतंकवादी संगठन था, इस आतंकवादी संगठन का इसमें क्या है, उनको परास्त किया था। अभी देखिए ऑपरेशन त्रिशूल। ऑपरेशन त्रिशूल क्या था, ये 1984 में हुआ था, भारतीय शांति सेना द्वारा शुरू किया गया था। ये एंटी सर्जरी ऑपरेशन था, ठीक है। ये भी एलटीटी के खिलाफ शुरू किया गया था इस ऑपरेशन। देखिए उसके बाद क्या है, त्रिशूल के बाद क्या हो गया, ऑपरेशन विजय। ये 1999 में हुआ था। ये 1999 में कारगिल युद्ध में क्या जासूसी एजेंट को पीछे धकेलने के लिए किया गया था। अर्थात आपका जो पूछेगा कि ऑपरेशन विजय किससे संबंधित है, तो ये कारगिल वार या कारगिल युद्ध से संबंधित है। कारगिल युद्ध कब हुआ था, 1997 में हुआ था। ये हुआ था पाकिस्तान के साथ भारत का हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑपरेशन क्या है, सफेद सागर। ये भी 1990 में हुआ था। ऑपरेशन क्या है, ऑपरेशन नियंत्रण रेखा पर कारगिल सेक्टर में भारतीय चौकी से पाकिस्तानी सेनानियों को खदेड़ने के लिए ये ऑपरेशन किया गया था। तो आपका ऑपरेशन विजय और ऑपरेशन सफेद सागर ये कारगिल का युद्ध से संबंधित है, ठीक है। अभी देखिए उसके बाद ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो, और यही है आपका आज का जो स्पेशल क्लास का लास्ट आपका ऑपरेशन संबंधित क्लास है, मतलब क्वेश्चन है। ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो क्या था, ये मुंबई आतंकवादी हमले के खिलाफ एक ऑपरेशन था। मुंबई पर जो हमला 26 नवंबर 2008 को हुआ था, उसी का खिलाफ क्या किया था, जो आपका ऑपरेशन किया गया था, उस ऑपरेशन का नाम था ब्लैक टोर्नेडो। तो आप देखिए, आपको हमने जितना भी ऑपरेशन संबंधित indian army का आता है वो ऑपरेशन हमने आपको पढ़ा दिया। तो ये था आपका एक जो स्पेशल क्लास का, जैसे स्पेशल क्लास आपका जो एग्जाम के लिए कैसा होगा उसका एक डेमो क्लास है ये। तो आपको शायद इस क्लास को अच्छा लगा होगा और ये क्लास सभी के लिए रहेगा, यूट्यूब व्यूअर्स पेड मेंबर सभी के लिए रहेगा।
और इसके बाद से और दो क्लास हम यूट्यूब व्यूअर्स को और पेड मेंबर दोनों के लिए देंगे। उसके बाद जो भी क्लास आएगा वो सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए आएगा, वो आएगा एक तारीख से। तो चलिए, अच्छा लगने से हमारे साथ जुड़ने के लिए हमने पहले ही बता दिया था हमारा नंबर, उस नंबर में संपर्क करके जुड़ सकते हैं। बाकी चलिए, जय हिंद, जय भारत।